सब्सक्राइब एक बार फिर से आगए हम बिना सोचे समझे बेग उटाके कुछ जिन महाकाल की नगरी में अभी सुविसे पर हुटते है और फिर चुलते है महाकाल की दर्शन करने है अगर का एंट्रेल से और बार से महाकाल की दर्शन कर सकते है तो बने रहे हैं दोस्तों चलते और करते हैं महाकाल की दर्शन तामने हमारे तीन पाइट है यह मंदिर में हमारा प्रफेर्श हो चुका है मंदिर में मुबाइल अलाउन नी था इसलिए अने मुबाइल को बार ही लोकर में दिया यह मंदिर का फ्रेंड यह मंदिर का प्रविस्वार है यह क्राउड है यहापर आयो है फ्रदालू देशी राजस्तानी जो यहापर आये उज्जेन में गूमने है मंदिर के जस्ट प्रंट में है नदी मंदिर के जबद हों नदी मन्दिन में सबसे बेस्ट टाइम है मौर्णिंग का मौर्णिंग में सुबे जल्दी आजाओ आप मन्दिन में और चार बजे के आसपास या पर सिवजी की पूजा चालो हो जाकी है अब आपको पूज आलाना है विय्व 2 गाइभ तो आपको तीन वजे अपने रूम से निकल ना हो गाए तो आप पूजा में सामिलो पाओगि कि सुबद क्राउट बहुत जड़ता रहता हैrift और गर आपको आराम से देशन करने है तो आप रात को आठ या नो बुजे के आस्पाज आओ तब थोड़ी सी भीड़ दम रखती है मंदिर के कोरीडोर में ही मुबैल अला हुए और इसके अंदर मंदिर के अंदर आपन मुबैल नहीं ले जा सकते हैं तो मांकाल की दर्शन में नहीं करा सकता आपको लेकिन मैं मांकाल का लोग जुरूर दिखा सकता हूँ आपको मंदीर का मेनेजमेंट बहुत अच्छा है या था शोटी मोटी एक दो कम्या है रावद पाटा टू उज्जे एंज जन्नी मिश्टर सक्तु सर्बा और हमारे दो किंग अभी मंदीर भूम रहे है यह जो व्यू है यह बोले नाथ के पूरे नौर वूप है अगर आप सर्दी में आते हो तो उज्जेन का एक्सपीरियंस वन ओफ दे बेस्ट एक्सपीरियंस रहने वाला है अगर आप उज्जेन आ रहे हो तो पूरा टाइम लेकर है क्योंकि यह पर जो टेम्पल है इसमें आपको बहुत ज़दा टाइम देना होगा क्योंकि यह पर आपको बहुत ज़दा टाइम आपको बहुत ज़दा टाइम देना होगा अब शिव गण कहो या भक्त गण कहो बात तो एक ही है मंदीर के कोरीडोर से लेकर मंदीर के अंदर सब जगे का आर्किटेक्ट इतना अच्छा है कि आप जगे जगे लोग पोटोज और वीडियो लेते में मंदीर का एक्जिट है